हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, welcome करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Nursing officer भर्ती 2024 का एक और न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, और ये भर्ती भी आपकी सीधी भर्ती है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं, क्योंकि ये जो वैकेंसीज आई हुई है ये आरएमएल में आई हुई है। राम मनोहर लोहिया जो आपने इंस्टीट्यूट या हॉस्पिटल नाम सुना होगा, यहाँ पर ये वैकेंसीज हैं नर्सिंग ऑफिसर की, छह सौ पैंसठ टोटल वैकेंसीज हैं। ऑल इंडिया से कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। स्टार्टिंग सैलरी आप यहाँ देख रहे हैं चवालीस हज़ार नौ सौ, लेवल सेवन से यहाँ पर आपकी सैलरी रहेगी। सो सैलरी काफ़ी अच्छी है। क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड रहेगी, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, सारा सब कुछ मैं आपको इस video में बताऊंगी। Selection procedure, application fees and all important dates. So अगर आप इंटरेस्टेड हैं nursing officer vacancy से रिलेटेड, अभी मैंने तीन से चार वीडियो अभी हाल ही में स्टाफ नर्स, नर्सिंग ऑफिसर की जो पोस्ट है इस पर तीन से चार नोटिफिकेशन अभी हाल ही में रिलीज़ हुए हैं, जिन पर मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है और वहां पर ऑल इंडिया से कैंडिडेट एलिजिबल हैं। सो यहाँ एक और नोटिफिकेशन फिर से नर्सिंग ऑफिसर पोस्ट के लिए है, तो जो भी कैंडिडेट नर्सिंग फील्ड से हैं उनके लिए तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। छः सौ पैंसठ टोटल वैकेंसीज है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मैंने इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड किया हुआ है, तो नोटिफिकेशन देखेंगे। अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, राम मनोहर लोहिया जो लखनऊ में है, इसके ऑफिशियल साइट पर आप जाएंगे, वहां से आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकेंगे। सो, यहाँ पर आप ये नोटिफिकेशन देख रहे हैं। And selection on non teaching post of nursing officer group B की ये पोस्ट है through common recruitment test CRT examination 2024। Direct recruitment है, ये सीधी भर्ती है, फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है। ऑनलाइन माध्यम द्वारा computer based common recruitment test परीक्षा 2024 के अंतर्गत समूह खा मींस ग्रुप बी की जो पोस्ट है नर्सिंग ऑफिसर के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती। सो, आपका यहाँ पर जो ये ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं, ये आपका जो सीआरटी कॉमन रिक्रूटमेंट टेस्ट होगा और ये आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहेगा, एग्जामिनेशन रहेगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र लिंक का विंडो मार्च 2024 के तीसरे चौथे सप्ताह में खुलना संभावित है। मीन्स मार्च मंथ, अभी मार्च चल रहा है, थर्ड या फोर्थ में ओपन होने का इसमें बताया गया था। सो, अभी आप इसकी साइट पर जाएंगे, वहां आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। एंड यहाँ पर आप देखेंगे नर्सिंग ऑफिसर की जो पोस्ट है इसमें आ, यहाँ पर आप डिटेल देखेंगे। Online application, online application system लागू है, अन्य किसी माध्यम से ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट अप्लाई नहीं करेंगे।
एंड आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया यहाँ पर बताई गई है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, स्टेप बाय स्टेप बताया है। Filling remaining part of the form, registration करने के बाद आपके सामने एक फॉर्मेट ओपन होगा, उसको आपको फिल करना है, जैसे कि फ़ोटो, सिग्नेचर एंड जो भी अदर डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड रहेंगे वो सारे। एप्लीकेशन फ़ीस आप सबमिट करेंगे एंड सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और जो फॉर्मेट रहेगा एप्लीकेशन फॉर्म उसका प्रिंट आउट भी आप लेकर रख लेंगे। ये इसकी ऑफिशियल साइट है, इस पर आपको ऑनलाइन नोटिफिकेशन और यहाँ आपको अप्लाई करने के लिए लिंक मिल जाएगा। टोटल वैकेंसी आप देखेंगे यहाँ पर नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है, टोटल छः सौ पैंसठ वैकेंसी है। लेवल सेवन से यहाँ पर सैलरी है, कैटेगरीज वाइज आप यहाँ वैकेंसी देख रहे हैं। अब देखिए ये जो वैकेंसी है ये लखनऊ RML Lucknow में है ये, और दिल्ली में भी है, लेकिन ये वैकेंसी लखनऊ से आई हुई है। अब यहाँ पर जो यूपी स्टेट के कैंडिडेट हैं उनको तो जो भी रिलैक्सेशन है रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को मिलेगा, लेकिन उत्तर प्रदेश के बाहर के जो कैंडिडेट होंगे उनके लिए अनरिजर्व कैटेगरी में ही अप्लाई करना है और जो रूल्स अनरिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए सेम वही आपको फॉलो करने हैं। आप भले ही किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, लेकिन जो यूपी स्टेट के हैं और रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको रिलैक्सेशन रहेगा। सैलरी देखिए, आपको सैलरी यहाँ पर कितनी मिल रही है। इसके बाद क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो देखिए नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है तो ऑब्वियसली आपने नर्सिंग फील्ड से होना चाहिए। आपने बीएससी ऑनर्स नर्सिंग किया है या आपने बीएससी नर्सिंग किया हुआ है, बीएससी पोस्ट बेसिक नर्सिंग अगर आपने किया हुआ है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। साथ में आपका रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है, स्टेट या इंडियन किसी में भी। अगर आपने ग्रेजुएशन नहीं किया है
तो फिर आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। डिप्लोमा कौन सा? जीएनएम, जनरल नर्सिंग मिडविफरी। ये आपके पास डिप्लोमा हो और आपका council, nursing council, Indian nursing council में या स्टेट नर्सिंग काउंसिल में रजिस्टर्ड होना चाहिए और टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जीएनएम के साथ में एक्सपीरियंस मांगा गया है। ग्रेजुएशन अगर आपने बीएससी किया हुआ है, BSc nursing, post basic nursing, तो फिर आपको एक्सपीरियंस की रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन जीएनएम के साथ में टू ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है। एज क्राइटेरिया यहाँ पर आप देखेंगे 18 से 40 साल एज रखी गई है, 18 टू 40 ईयर, ठीक है। ये अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए, रिजर्व कैटेगरी जो उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट है उनको रिलैक्सेशन मिलेगा, उत्तर प्रदेश के बाहर के जो कैंडिडेट है उनको नहीं मिलेगा। इस पैरा में आप उसको रीड आउट कर सकते हैं इस रूल को, ठीक है। सो यूपी के बाहर के जो कैंडिडेट हैं उनको आरक्षण नहीं दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस देखेंगे तो अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए यहाँ 1180 है, अन्य पिछड़ा वर्ग ईडब्ल्यूएस, एससी एसटी कैंडिडेट, तो ईडब्ल्यूएस और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए भी 1180 है, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 708 है और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनको फीस माफ है। लेकिन यूपी के बाहर के जितने भी कैंडिडेट होंगे अदर स्टेट के, उनको 1180 ही एप्लीकेशन फीस यहाँ पर पे करनी होगी।
हेल्प डेस्क नंबर यहाँ पर दिया हुआ है, आप यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर में इसमें आपका कॉमन रिक्रूटमेंट टेस्ट जो होगा ये कंप्यूटर बेस्ड रहेगा, कंप्यूटर पर आपको ये एग्जाम देना होगा, ठीक है। और ये दो घंटे का ड्यूरेशन, देखिए सिक्सटी मार्क्स का रहेगा आपका subject wise, total hundred question रहेंगे। सिक्सटी तो आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड है, टेन मार्क्स आपके इंग्लिश से आएंगे, टेन मार्क्स का आपका जनरल नॉलेज से रहेगा, टेन मार्क्स की reasoning आएगी और टेन मार्क्स की मैथमेटिकल एप्टीट्यूड। बाकी सिक्सटी मार्क्स जो रहेंगे वो आपका सब्जेक्ट यानी नर्सिंग फील्ड से रिलेटेड रहेगा। नेगेटिव मार्किंग तो यहाँ पर वन मार्क, यहाँ पर करेक्ट आंसर पर आपको वन मार्क है, रॉन्ग आंसर पर zero point two five mark minus किया जाएगा। क्वालिफाइंग मार्क्स आप यहाँ पर देख रहे हैं, अनरिजर्व के लिए फिफ्टी परसेंट लाना जरूरी है, रिजर्व कैटेगरीज के लिए यहाँ पर S C, S T, O B C, P W D candidate के लिए फोर्टी परसेंट, लेकिन यूपी के बाहर के जितने भी कैंडिडेट होंगे उनके लिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट इसमें लाना जरूरी रहेगा। इसके बाद स्टेप्स आफ्टर सिलेक्शन आपको बताए गए हैं, इसके बाद क्या होगा तो वो आप यहाँ पर अगर अप्लाई कर रहे हैं एक बार इसको देख लीजिएगा। अप्लाई करने की यहाँ पर आप लास्ट डेट देख रहे हैं इक्कीस चार, ये यहाँ पर दी गई है इक्कीस चार दो हज़ार चौबीस शाम को पाँच बजे तक, इक्कीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक। सो, अभी हम इसकी ऑफिशियल साइट पर हैं और ऑफिशियल साइट पर आप नोटिफिकेशन देखेंगे यहाँ पर बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस को, वैलिड अप टू इक्कीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस, ठीक है। और यहाँ से आप एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। अप्लाई का लिंक आपको यहाँ दे दिया गया है। सो यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपके लिए अप्लाई करने के लिए इस तरह से आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें रजिस्टर नाउ पर ऑप्शन है। यहाँ पर आप क्लिक करके अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले आप यहाँ पर ये जो पॉइंट्स दिए गए हैं इनको आप केयरफुली रीड आउट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you.